Hi dear student, welcome to RCC CLASSES. आपका RCC CLASSES में फिर से स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी जिसके बारे में बच्चे बहुत कम जानते होंगे, उसके बारे में हम यहाँ पे आपको अवगत करा देते हैं। तो आइए देखते हैं कि हमारा क्वेश्चन नंबर पहला कहता क्या है कि parts of speech किसे कहते हैं। अब यह दिमाग में बना रहे कि parts of speech होता क्या है, तो इसका सोल्यूशन आपको तुरंत ही मिल जाएगा कुछ ही सेकेंड में। देखिए आगे आपका, प्रत्येक वाक्य में शब्द का कार्य अलग-अलग होता है। इस कार्य के अनुसार शब्दों को नौ भागों में विभक्त किया गया है, जिन्हें हम parts of speech कहते हैं। अभी आप लोग सुने होंगे आठ ही बार आठ ही के प्रकार होते हैं parts of speech, आप सुने होंगे। नहीं तो यहाँ पे एक आपका आठवां जो नौवां होता है वो आर्टिकल होता है, जिसको अलग कर दिया जाता है, उसी में जोड़ा जाता है। आइए हमारा दूसरा क्वेश्चन आपका आता है कि दिया है आपका double parts of speech किसे कहते हैं, यानी हमारा double parts of speech होता क्या है, इसके बारे में बहुत सस्पेंस रहता है। तो आज ये देख लेंगे कुछ ही सेकंड में भी आपके सामने आंसर आने वाला है। तो double parts of speech किसे कहते हैं, अब देखिए ये आपके सामने आ गया कि आंसर, आंसर आपका है कि वर्ब के participle, geround तथा infinitive रूप को double parts of speech कहते हैं। अब देखिए participle आपका तीन प्रकार का होता है, फिर उसको हम पढ़ेंगे। फिर आपका geround होता है, geround मतलब होता है आईएनजी फॉर्म को हम geround बोलते हैं। infinitive यानी वर्ब के पहले अगर हम टू लगा देते हैं तो वह क्या हो जाता है आपका infinitive हो जाता है। तो इसी रूप को हम क्या कहते हैं, double parts of speech के नाम से हम जानते हैं। इसके बारे में विस्तृत रूप में अध्ययन कराया जाएगा आपको अगले वीडियो में, यानी फिर हम अगला वीडियो जब डालेंगे तो वहाँ पे आपको हम ये बता देंगे कि participle कैसे बनाया जाता है। फिर आपका geround जो होता है आईएनजी लगाने से बनता है। फिर आपका क्या infinitive, वर्ब के पहले टू लगा देंगे तो आपका infinitive बन जाएगा और उसी रूप को double parts of speech के नाम से जानते हैं। ठीक है, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।